बिसमिल्लाहिर्मानिराहिम असलाम अलेक। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही अच्छे बहुत ही यूजफुल से चंद हैक्स लेकर आई हूँ तो यह आप लोगों ने देखा होगा कि एंडे की जो शीट होती है उसके ओपर ट्रे के ओपर से यह शीट इस तरह से उतरती हैं अपने कीचन में या किसी भी जगा पर आप इसको हैं कर लें यहां पर मैंने प्लास्टिक की जो डोरी ली है तो वह मैं साथ लगा दूंगी इसको सिर्फ जस्ट हैं करने के लिए इस तरीके से करेंगे तो अगर आप थोड़ी सी वजनी चीज इसके अंदर रखेंगे कि यह मैंने शॉपिंग बैक किस तरीके से इस तरीके से फॉल्ड करके सरे रखे विए अगर आपको मरी विरूरी देखनी है पसंद है कि हमीद है आप लोगों को तो जरूर देखिए का जाके मेरे चैनल पर यहां पर यह देखें वह रखने से थोड़ा वो डीला सा हो गया तो मेरा एक और्गनाइजर किचन में लटकाने के लिए तैयार हो गया अब बहुत अच्छे तरीके से आप इसके अंदर शॉपिंग बैक रखने चाहते हैं तो राक सकते हैं इसके अंदर आप कुछ भी और चीज़ें रखना चाहें तो आप अच्छे तरीके से इसको अड पसंद आया होगा तो इसके अलावा भी आप इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें जयाना उनको आडियास कर सकते हैं तो की ट्रे के ऊपर से उत्तरा हुआ यह जो बैक होता है शॉपिंग शॉपर्स होता है इसको आप इस तरीके से लिटका कि आपने बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर रख सकते हैं आप इसके अंदर आपने टावल्स किचन टावल्स वगारा इसके अंदर रख सकते हैं टीशू पेपर रख सकते हैं या फिर इसके अलावा आप इसके अंदर शॉपिंग बैक जयाना वो भी रख सकते हैं इस तरीके से आप लेके इस तरीके से श पर वक्ते जरूरत आप इसने नकालें और नकाल के इस्तमाल करें। आपको यह अच्छा लगा होगा तो पसांद लाइक और शेयर जरूर का दीजिएगा चैनल को सब्क्राइब का दीजिएगा। इसे आप इसे के अंदर चुले के पास, नहीं को भी चुल्य तुमा कर सकते हैं! और के अपनी माचस भी तुनडे और ऊसलों नहीं होगा सुपमेद के तो इसको है! जो एन्ड़ोगी ट्रेे के बारे में हैं अंधरोगी ट्रे जो एन्ड़ोली हम लाते है तो लाके हम इनको इस पहा का पैंक देते हैं в हम इसको बहुत अच्छे तरीके से इसके साथ आपने घर की बिखस साथ आप बहुत अछिए सी घर को डैकोरेट भी कर सकते हैं, मैं आज लोगों को इसाथ जो एक बहुत ही खुबसूरत सा ना इसके साथ जैसे बनी हुई है, उसी तरीके से एक एक को अलाइदा अलाइदा काट लेना है, मैं आपको यहां पर पूरा नहीं बना कर दिखाऊंगी फैंकने की बजाए मैंने इसको रख लिया, मैंने का इसको ना इसके साथ मैं फ्लार बना हूँ और उन फ्लार को किसी जगा पर यूज करूँ तो यहां पर मैंने सिंपल इस तरीके से सिर्फ इस तरीके से काट लेना है और अब इनको मैंने इस तरीके से साइडों से भी अंद बगैर खर्चे के आप इनको बना सकते हैं, इस तरीके से मैं सारे को काट लेती हैं, और फिर बना के दिखाती हूँ, तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई, तो लाइक और शेयर जरूर कर दिएगा, सबसे बढ़ कर जो एक प्यारा हासा कमेंट लाजमी आपनी वीडियो में कमेंट कीजीए मंने कर दिए घरन जमी मुझे लाजमी ऐक प्यारा सा इस अम्यारा हास आप इसको 3-4 layer जिस तरह का भी यो इनाना चाहते हैं आप उस तरीके से इसको बना सकते हैं इसको सिर्फ दोख वाला आज बना के दिखाँगा इसके बाद मैं आप लोगों के साथ बाकी वाले भी इन्शालला ज़रूर शेयर करूंगी मुझे नीचे से वो थोड़ा सा लग रहा था मैंने करते लो इसके साथ पतिया हैं भी बनजानी चाहिए तो यहां पर मैंने उसका जो बाकिए इस्सा जो पोर्शन के पेटल्स है वो सकी पना ली ए तो पैटल्स आपको पता है कि हिस तरह सो तरह से बनाने है पते कैसे बनाने है तो बहुत अरो मैं आप लोगों साथ यह देखें शेयर कारीएं सिंपल से इनको साइड हो से काट काट के 서 outta साइड हो से आप नओ को मैंने चार लीव बनाने तो चारों तरफ पे एक एक लगा दूंगी तो अच्छा लगेगा इस तरीके से मैं इनको एक दूसरे के साथ रखते हुए आडजास कर लेती हूँ तो यह देखें मेरी चारों हो तो इसको आप अंदर से थोड़ा थोड़ा काटते हुए मैंने इनका लीव की शेव दे लेनी है तो अच्छा तिके से जब मैं लीव की शेव दे लूँगी आप इसको इसी तरीके से भी लगा सकते हो सेम कलर्स में भी लगा सकते हैं लेकिन मैं थोड़ा सा इसके ओपर नेल पालश लगाके तो इसको कलर मेरे पास नहीं था तो नेल पालश जो यहां पर मैंने एक पिंग कलर का चार्ट पेपर ली है इसको मैं सिंपल इस तरीके से थोड़ा था लेकर तो उसको अच्छे से साइडों से इसको कट लगा दूँगी अच्छे तरीके से कट लगा के फिर मैं इसको रोल करके दर्मियान वाला हिस्सा फूल का वो बना लूँगी तो यह देखें एक तो बहुत चोटा लगेदा इसके अंदर तो मुझे इसके अंदर और भी यूज़ करने होंगे तो वो मैं कैसे करते ह वो देखने के लिए आपको मेरी लाजबी वीडियो देखें वीडियो पर बने रही है ज़रूर तो यह देखें इस तरीके से अब मैं दूसरा हिस्सा भी काटके उपर उसको चड़ा दिया तो अब मैं इसको इसके अंदर राक दूँगी यह देखें इस तरीके से मैं इसक साथ अड़ियास कर दिए अप ग्लूगन यूज़ करते हुए हमेशा बहुत बहुत अत्याद करनी है क्योंकि ग्लूगन यूज़ करके मेरे हाथों पर जो ना वो इस तरह मुझे जुनून सा हो गया कि वीडियो बनाने का तो मैं बनाती हूँ लेकिन आप मुझे अगर सही र पूल बनाकर तयार कर लिया है अब मैं नेक्स्ट पूल जो इसके साथ बनाओंगी वो मैं बनाओंगी रोज पूल का तो देखें आप लोगों को वो भी बहुत पसंद आएगा तो अब मैं इसके जो पोर्शन है वो थोड़ा सा काट लोगी इसको तो देखें अच्छे तर इसके साथ दूसरे वाला पोर्शन वो इसको अडियाज करते हुए इसको भी थोड़ा-थोड़ा सा इसको साथ अटैच करते हुए इस तरीके से मैं जैसे चारों आपस में मिक्स करूंगी तो आप देखेंगे कि बहुत खुब्सुरा सा मेरा गुलाब का पूल बनका तेया होब आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आए कि पसंद आई तो लाइक को शेर जरूर का दीजिएगा चैनल को सब्क्राइब का दीजिएगा अपना रखेगा ख्याल मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अजाज़त दीजिए अलाफ पीज